So hello everyone, how are you all, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी। तो गाइज हम लोगों ने जो नया लेक्चर हमारा स्टार्ट किया है वो Vistas का चैप्टर नंबर 6 है, On_The Face Of It. इसका आज हम लोग सेकंड लेक्चर जो है वो देखने वाले हैं, सेकंड पार्ट हम इसका डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट पार्ट में हमने देखा कि डेरी और लैम्ब जो है, तो डेरी एक 14 साल का बच्चा है जिसे, अ, लैम्ब को लगता है कि 13 साल का होगा, 13-14 साल का एक बच्चा है जो एक दीवार कूद करके एक गार्डन में आता है। गार्डन में आकर के वहाँ उसे लैम्ब मिलता है। लैम्ब और डेरी जो है इन दोनों का आपस में डिस्कशन होता है। लैम्ब बहुत कोशिश करता है उसके साथ सहज होने की, लेकिन किसी तरह की घृणा या किसी प्रकार के आत्म अपमान से भरा हुआ डेरी जो है उसे अपने लाइफ में किसी भी पॉइंट पर उसे एंटर नहीं करने देता, उसे प्रवेश नहीं करने देता। लेकिन फिर भी लैरी जो है वो पूरी, अ, सॉरी, लैम्ब जो है वो पूरी कोशिश करता है, कोशिश करके उससे थोड़ा खुलने की कोशिश करता है, कैसी विचारधारा है, क्या है क्या नहीं। तो डर के बिंदु पर बात शुरू होती है कि कौन किससे डरता है। तो हमारे डेरी भाई साहब जो है वो बता देते हैं कि मेरे फेस की, आधे जले हुए फेस की वजह से तुम मुझसे डरते हो, तुम मुझसे पूछ क्यों नहीं लेते कि मुझे क्या हुआ, तुम इस दुनिया को देखो, ये दुनिया कैसी है, हर इंसान मुझसे घृणा करता है, हर इंसान मुझसे नफरत करता है या मुझसे डरता है, मुझसे दूर रहना चाहता है। फिर एक मॉन्स्टर की जो फेरी टेल है उसके बारे में बात होती है लास्ट में कि आपको क्या लगता है कि जैसे उस राजकुमारी ने या उस एक युवती ने जिस तरीके से एक बीस्ट को किस किया और वो एकदम से सुंदर राजकुमार बन गया, क्या मैं भी ऐसा बन जाऊंगा क्या? क्या आपको ऐसा लगता है? तो मना कर देता है कि नहीं, एग्जैक्टली वैसा तो तुम्हारे साथ नहीं होगा कि कोई आके तुम्हें किस करे और तुम सुंदर राजकुमार बन जाओ, ऐसा तो बिल्कुल नहीं होगा अगर तुम इस तरह से ही सोचते हो या चीज़ों को इसी तरह से देखते हो। लेकिन सवाल ये भी तो है कि क्या तुम किसी को किस करना चाहते हो या नहीं करना चाहते। तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे लिए कुछ करें, लेकिन तुम्हारा लोगों के प्रति क्या नज़रिया है उसका भी तो उतना ही महत्व है जितना कि लोगों का तुम्हारे प्रति जो नज़रिया है। तो उस पर वो चौंक के कहता है व्हाट, क्या? क्योंकि उसने इस तरीके से कभी चीज़ों को सोचा ही नहीं था। तो देखते हैं आगे के लेक्चर में हमें क्या मिलने वाला है, क्या चीज़ हम यहाँ पर देखने वाले हैं। मिस्टर लैम्ब, मिस्टर लैम्ब कहते हैं गर्ल्स, लड़कियां, और कौन, मतलब कौन तुम्हें किस करे या तुम किसे किस करने की सोच सकते हो? गर्ल्स को, प्रीटी गर्ल्स, प्यारी लड़कियां, लॉन्ग हेयर जिनके लंबे लंबे बाल हों, लार्ज आईज जिनकी बड़ी बड़ी आंखें हों, या पीपल you love, या वो लोग जिनसे तुम प्यार करते हो। डेरी कहता है who would let me, not one. तो वो कहता है कि अगर मैं करना भी चाहूँ किसी लड़की को किस, तो क्या? कि अगर आप पूछ रहे हो कि भाई किसे किस करने की कह रहे हो, तो गर्ल्स को, प्रीटी गर्ल्स, प्यारी, लॉन्ग हेयर और लार्ज आईज वाली गर्ल्स, या वो लोग जिनसे तुम प्यार करते हो उन्हें अगर तुम किस करना चाहो। तो इस पर डेरी पलट के कहता है कि कौन मुझे किस करने देगा, यानी कौन ऐसा व्यक्ति होगा जो मुझे अपने नज़दीक आने देगा, not one, कोई नहीं। मिस्टर लैम्ब कहते हैं who can tell, ये बात कौन कह सकता है? तुम कैसे कह सकते हो कि कोई आने नहीं देगा? क्योंकि तुमने कोशिश नहीं की, तुमने अपनी तरफ से तो कोशिश नहीं की ना, तुमने अपनी तरफ से पहला कदम उठाया ही नहीं। तुम बस सब लोगों के बारे में ये सोच करके बैठ गए कि लोग मुझे नहीं चाहते या लोग मुझसे घृणा करते हैं, लोग मुझसे डरते हैं। लेकिन क्या ये वास्तविकता है? क्योंकि तुमने कभी लोगों की तरफ कुछ आगे बढ़कर कोई कदम नहीं उठाया। मिस्टर लैम कहते हैं हु कैन टेल, कौन कह सकता है? Derry, I won't ever look different when I am so old as you. मैं थोड़ा सा भी अलग नहीं दिखूंगा, यानी मैं जैसा भी दिख रहा हूं, यानी कि जले हुए चेहरे के साथ, वैसा ही मैं तब भी दिखूंगा जब मैं तुम्हारी उम्र का हो जाऊंगा। मेरा जो लुक है, जो अपीयरेंस है, वो कभी भी नहीं बदलने वाला। I look the same, मैं हमेशा ऐसा ही दिखूंगा। I will still only have half a face, मेरे पास अभी केवल आधा ही चेहरा है। मिस्टर लैम कहते हैं सो यू विल, तो ऐसा होगा, बट द वर्ल्ड वोंट, लेकिन संसार ऐसा नहीं होगा। The world's got a whole face, क्योंकि बाकी का जो संसार है उसमें जितने लोग रहते हैं उनका पूरा चेहरा है। And the world's there to be looked at, और संसार का जो चेहरा है उसे भी उसी तरीके से देखा जाएगा। मतलब जो चीज़ जैसी है उसे वैसा ही देखा जाएगा। अगर किसी का आधा चेहरा है तो उसे आधे चेहरे के रूप में ही देखा जाएगा, किसी का पूरा चेहरा है तो पूरे चेहरे के रूप में ही देखा जाएगा। डेरी कहता है do you think this is the world, क्या आपको लगता है यही संसार है या यही वास्तविक संसार है? दिस ओल्ड गार्डन, ये आपका पुराना सा बगीचा, क्या इसे आप संसार मानते हो? मिस्टर लैम कहते हैं व्हेन आई एम हियर, जब मैं यहाँ होता हूँ, नॉट द ओनली वन, अकेला नहीं, but the world as much as everywhere, तो उतना ही संसार मेरे लिए यहाँ होता है जितना कि कहीं और। यानी कि मेरे लिए जो संसार है वो जितना मेरे गार्डन में है, जब मैं इस गार्डन में बैठा होता हूँ तो मैं इस वास्तविकता को भी जानता हूँ कि इतना ही संसार नहीं है, इसके अलावा और भी संसार है। लेकिन मेरे लिए उस वक्त जब मैं यहाँ होता हूँ यही मेरा पूरा संसार है। यानी कि जिस समय आप जहाँ हो उस जगह के पूरे बन के रहो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बाकी के स्थान जो है उनका कोई अस्तित्व नहीं है। बहुत मतलब शानदार बात, मुझे ये बात बहुत अच्छी लगी पर्सनली। सर इंग्लिश ही इंग्लिश पढ़ते रहे क्या, बाकी सब्जेक्ट्स का क्या होगा? बहुत सामान्य क्वेश्चन कि सर आप इंग्लिश में इतना सारा कुछ बता देते हो, ये कर लो वो कर लो ऐसे कर लो वैसे कर लो, तुम्हारी इंग्लिश अच्छी हो जाएगी। इंग्लिश इंग्लिश पढ़ते रहे बाकी के सब्जेक्ट छोड़ दें क्या? नहीं, उसके लिए आपको मिस्टर लैम की इस बात को ध्यान से समझना चाहिए। जिस समय इंग्लिश पढ़ रहे हो, जितनी देर के लिए इंग्लिश पढ़ रहे हो उतनी देर के लिए इंग्लिश ही पढ़ो, लेकिन ये भी ध्यान रखना होता है कि इंग्लिश के अलावा अदर सब्जेक्ट्स हैं उनको भी पढ़ना बहुत ज़रूरी है। कई स्टूडेंट हैं जो किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट को ही देखते हैं कि सर हम लर्न एंड शेयर से जुड़े हुए तो हैं लेकिन हम एक ही सब्जेक्ट देखते हैं, हम फिजिक्स ही देखते हैं या हम मैथ्स ही देखते हैं या हम इंग्लिश ही देखते हैं। ऐसा क्यों?
जिस समय इंग्लिश देख रहे हो उस समय इंग्लिश देखो, लेकिन बाकी के समय में अदर एक्टिविटीज़ जो हमारे चैनल पे हो रही है उसे भी आप देखिए। वो आपके लिए उस तरह का वर्ल्ड है जो उस समय वहाँ मौजूद नहीं है, लेकिन है तो सही, अस्तित्व में तो है। तो वैसा ही यहाँ पर भी है और वैसा ही हमारे चैनल पे भी है कि आप जिस समय जो लेक्चर देख रहे हैं उस लेक्चर को ज़रूर देखिए, लेकिन साथ ही साथ आपको पता होना चाहिए कि अदर चैप्टर्स जो है या अदर जो टॉपिक्स है वो भी उतने ही इंपॉर्टेंट है, तो उन्हें भी आप पूरी अटेंशन से देखिए। लेकिन जब उन्हें देख रहे हो तो फिर उन्हें ही देखिए। स्टूडेंट के दिमाग में क्या आता है, इंग्लिश का लेक्चर देख रहा है, साथ में दिमाग में टेंशन लेके बैठा है दूसरे चार सब्जेक्ट्स की, तो ना उन चार सब्जेक्ट्स को पढ़ पा रहा है, ना ही इंग्लिश के लेक्चर को ठीक से अटेंड कर पा रहा है, तो ना उधर का रहा ना इधर का रहा, दोनों में से किधर का भी नहीं रहा। तो ऐसी स्थिति नहीं होनी चाहिए। तो मिस्टर लैम कहते हैं कि जब मैं यहाँ होता हूँ, नॉट द ओनली वन, अकेला नहीं, बट द होल वर्ल्ड, लेकिन पूरा का पूरा संसार उतना ही मेरे लिए यहाँ होता है एज मच एज एनीवेयर, जैसा कि कहीं और के लिए। डेरी कहता है does your leg hurt you, तो डेरी पूछता है क्या तुम्हारे पैर से तुम्हें दर्द पहुंचता है? मिस्टर लैम कहते हैं tin doesn't hurt boy, tin जो है उससे दर्द नहीं होता, क्योंकि पैर में तो मांसपेशियां वगैरह होती है उसमें तो पेन होता है, लेकिन एक लकड़ी का टांग लगी हुई है, टिन की एक टांग लगी हुई है, उसमें क्या ही दर्द होगा। Derry when it come off, जब तुम इसे हटा देते हो, did it, when it come off did it, क्या ये बाहर हटाई जा सकती है या इसको निकाल सकते हो? तो मिस्टर लैम कहते हैं सर्टेनली, हाँ इसे निकाल के अलग किया जा सकता है। डेरी कहता है and now I mean where the tin stops and the at the top, मतलब अभी जैसे मैं आपका पैर देख रहा हूँ तो ये टिन जो है ये कहाँ तक जा रहा है, कहाँ तक ये टिन है और कहाँ से फिर आपकी असली टांग शुरू होती है, सबसे ऊपर वाला हिस्सा क्या है। नाउ एंड देन, कभी कभार, in wet weather it does signify, तो कभी कभार इससे दर्द होता है, पीड़ा होती है या परेशानी होती है, खास करके जब वेट वेदर होता है, बरसात का मौसम होता है तब। इट डजेंट सिग्निफाई, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता या ये चीज़ महत्वहीन है, इसका कोई महत्व नहीं है। डेरी कहता है oh that something else they all say, ये कुछ अलग है जैसा कि वो सब कहते हैं उससे। Look at all those people who are in pain and brave and never cry and never complain and don't feel sorry for themselves. हमेशा लोग इसको यही ज्ञान देते हैं कि कुछ अलग सा कहते हैं कि देखो वो लोग जो कि दर्द में हैं वो बहादुर हैं, कभी रोते नहीं हैं, कभी शिकायत या कंप्लेन नहीं करते और खुद की जो भी स्थिति है अपनी स्वयं की स्थिति के लिए कभी भी शर्मिंदगी महसूस नहीं करते या कभी भी बुरा महसूस नहीं करते। मिस्टर लैम कहते हैं आई हैवंट सेड इट, लेकिन मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा, मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा। क्योंकि देखो स्टूडेंट्स के लिए कुछ सेंटेंस ऐसे हैं जो सेंटेंस वो सदियों से सुनते हुए आ रहे हैं और आगे सदियों तक सुनते रहेंगे। पढ़ाई लिखाई कर ले, बाकी चीज़ों में कुछ नहीं पढ़ा, पढ़ ले रे, ये कर ले, लड़ाई झगड़े मत कर। तो ये कुछ चीज़ें ऐसी है जो हर स्टूडेंट अपनी स्टूडेंट लाइफ में लगातार टीचर्स से, रिश्तेदारों से, सीनियर्स से, माता पिता से, सबसे सुनता ही रहता है। तो यहाँ पर ये जो डेरी भाई साहब का मूड है ना, ये भी यही है कि जैसे ही थोड़ी सी वो खुल के कुछ बात करने लगता है और ये अपना एक एक्सपीरियंस ले आता है कि हाँ ये सारी बकवास जो तुम करने वाले हो ये मैं पहले ही सुन चुका हूँ, ऐसा कुछ नहीं है कि तुम मुझे कुछ नया बता दोगे, ये सब बकवास मैं सुन करके आया हूँ, तो मेरे सामने ये सब ड्रामा मत करो। मिस्टर लैम कहते हैं कि मैंने, लेकिन मैंने ऐसा तो कुछ कहा ही नहीं, मैं तो ऐसा कुछ भी नहीं कह रहा, तुमने सवाल पूछा कि भाई ऐसा होता है वैसा होता है, मैंने बता दिया भाई वैसे नहीं होता, लेकिन गर्मी उसके टाइम में, बरसात के टाइम में थोड़ी दिक्कत होती है। डेरी कहता है and think of all those people worse off than you, और उन सब लोगों के बारे में सोचो जो तुमसे भी ज़्यादा बुरे हैं या तुमसे भी ज़्यादा बुरी परिस्थिति में हैं। थिंक, सोचो, you might have been blinded, तुम अंधे हो सकते थे, और बॉर्न डेफ, या फिर पैदा होते ही बहरे हो सकते थे, और have to live in a wheel chair, या हो सकता है तुम्हें ज़िंदगी भर एक व्हील चेयर में जीना पड़ता, और भी डाफ्ट, या फिर तुम पागल होते इन योर हेड, अपने सर में, एंड ड्रिबल, और इधर उधर लार टपकाते फिरते। मिस्टर लैम कहते हैं that's all true and you know it, और ये सारी बातें सच है और तुम ये बात जानते हो कि जो इन लोगों ने खोया है, अगर तुम्हारे और मेरे खोने की बात है तो हम दोनों ने इन सबसे बहुत कम खोया है। कि अगर ऐसी स्थिति में अगर तुम होते और आज जिस स्थिति में हो, तो एक व्यक्ति जो बॉर्न डेफ है या जिसके जो जन्म से ही अंधा है, उसके साथ अगर तुम्हारे जैसी घटना हो जाती ना तो वो फिर भी खुश रहता कि चलो कम से कम उससे बहुत बेहतर स्थिति में हो। तो इसलिए जब ये कहता है ना कि तुम, आप भी ऐसा ही कहना चाह रहे हो कि भाई उन लोगों के बात सोच, बारे में सोचो जिनके पास इतना भी नहीं है या जो इससे भी बुरी परिस्थिति में अपना जीवन जी रहे हैं। तो मिस्टर लैम कहते हैं कि हाँ ये सब सच है कि तुम उससे उन सब लोगों से बेहतर परिस्थिति में हो, एंड you know it, और तुम ये बात जानते भी हो। Derry it won't make and my face change, लेकिन इससे मेरा चेहरा तो नहीं बदल जाता, इससे मेरा चेहरा ठीक तो नहीं हो जाता जानने से, समझने से या मान लेने से। डू you know, क्या तुम जानते हो, वन डे, एक दिन की बात है, a woman went by me in the street, एक औरत जो है मेरे करीब से, मेरे पास से गुजर रही थी स्ट्रीट पर, सड़क पर। Derry and think of all those people worse off, और उन सभी लोगों के बारे में सोच रही थी जो मुझसे भी ज़्यादा वर्स हों। I was at a bus stop, मैं एक बस स्टॉप पे था, and she was with another woman, वो किसी दूसरी औरत के साथ थी। And she looked at me and she said, और उसने मेरी तरफ देखा और उसने कहा, विस्पर्ड, बहुत धीमे से फुसफुसाती हुई, ओनली I heard हर, केवल मैं ही उसे सुन पाया या मैं ही उसे सुन पा रहा था, इतना धीरे धीरे वो बोल रही थी फुसफुसाती हुई आवाज़ में। She said, उसने कहा, लुक एट दैट, उधर की तरफ देखो, यानी उस चेहरे की ओर देखो, दैट्स टेरिबल, ये बहुत ही भयानक है, बहुत ही बुरा है।
बहुत ही बुरी चीज़ है या बहुत ही बुरा चेहरा है। That's a face only a mother could love. ये एक ऐसा चेहरा है जिसे केवल एक माँ ही प्यार कर सकती है। यानी कि स्त्री प्रेम के आधार पर अगर आप देखोगे तो ऐसे चेहरे को केवल माँ ही प्यार कर सकती है। ऐसा कमेंट या ऐसी टिप्पणी करते हुए ये जो लेडी है, ये लेडी उसके पास से गुजरी और उसने इस बात को सुना। देखिए, किसी भी व्यक्ति को कुछ भी कहने से, है ना, पहले दस बार सोचना चाहिए, क्योंकि हमारी कही गई बातें कई बार लोगों के जीवन पर बहुत ज़्यादा प्रभाव डालती हैं। इसलिए मैं भी कोशिश करता हूँ कि जो कुछ कहूँ थोड़ा सोच समझ के कहूँ, कुछ भी फ्लो में कुछ भी ना कहूँ। तो यही बात है कि आप कभी भी किसी को देख करके कहते हो, अरे वो देख कैसा काला कलूटा सा बैठा है, वो देख कैसी मोटी ढोल सी बैठी है। ये जो किसी की, इसको कहते हैं बॉडी शेमिंग। बॉडी शेमिंग का मतलब होता है किसी भी व्यक्ति का शरीर कैसा है उसको लेकर के उस पर नकारात्मक टिप्पणियां करना। लेकिन आप सोच भी नहीं सकते, आप कल्पना भी नहीं कर सकते कि आपकी छोटी से छोटी टिप्पणी जो है उस व्यक्ति के जीवन पर कितना गहरा प्रभाव डालती है और कैसे वो धीरे-धीरे स्वयं से घृणा करना शुरू कर देता है। मिस्टर लैम, तो मिस्टर लैम कहते हैं so you believe everything you hear. तो वहां पर वो औरत गुजर रही थी बस स्टॉप पर और उसने कुछ कह दिया, तो इसका मतलब तुम जो कुछ सुन लेते हो उन सारी चीज़ों पर विश्वास कर लेते हो क्या? Do you believe everything you hear, क्या जो तुम सुनते हो सभी चीज़ों पर विश्वास करते हो? देन इसका मतलब ऐसा है क्या? तो हमें हर जो चीज़ हमारे बारे में अच्छी बुरी सही गलत जो भी बोली जाए क्या सब सुन लेना चाहिए क्या और सब पर विश्वास करना चाहिए? कोई आकर कह देवे कि तुम इस तरह के व्यक्ति हो कि तुम्हारा स्वभाव ठीक नहीं है, कि तुम्हारा व्यवहार ठीक नहीं है। अब तुम्हें पता है कि तुम्हारा व्यवहार ठीक है भाई, तुमने किसी के साथ कोई दुर्व्यवहार नहीं किया, कोई बदतमीजी नहीं की, लेकिन कोई आके कहते और बोले अब देखो मेरे को तो दुर्व्यवहार वाला बता रहे हैं लोग, खराब बिहेवियर वाला बता रहे हैं। तो ऐसा क्या होना चाहिए क्या कि जो कुछ सुनो सब पर विश्वास करना ठीक नहीं है, वो ज़रूरी नहीं है। इट वॉज क्रूअल, लेकिन जिस तरीके से उसने कहा ये बात बहुत ही क्रूर थी, बहुत ही क्रूर तरीके से ये बात कही गई। मिस्टर लैम कहते हैं may be meant as such, हो सकता है इसका मतलब ऐसा ही हो, just something said between them. और इसका मतलब ये भी तो हो सकता है कि कोई ऐसी बात हो जस्ट उन दोनों के बीच में ही चल रही हो। अब दो लोग आपस में आप अपने बीच में क्या बात कर रहे हो उससे अपने को क्या मतलब? ये भी तो हो सकता है कि दो लोग अपने बीच में क्या बात कर रहे हों, उसका सेंस क्या हो या किस संदर्भ में वो बात कही जा रही हो। ऐसा हो भी सकता है, ऐसा नहीं भी हो सकता। Derry only I heard it, I heard. Derry कहता है लेकिन केवल मैंने ही सुना इसे, मैंने सुना। मिस्टर लैम कहते हैं and is that the only thing you ever heard anything in your life? और क्या आज तक तुमने अपने जीवन में ये एक ही बात सुनी है, इसके अलावा और कोई बात नहीं सुनी?
हैं? बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें करते रहते हैं, लेकिन तुम तो इसी एक बात को पकड़ के बैठ गए कि नहीं, उस औरत ने मेरे लिए ऐसा कह दिया, इसका मतलब मैं ऐसा ही हूँ। तो आपने उस चीज़ पर इतना ज़्यादा बिलीव कर लिया कि शायद उस औरत को भी इतना बिलीव नहीं होगा, कहने वाली को भी। तो क्या तुमने यही सुना है आज तक अपने जीवन में? डेरी कहता है ओ नो, अरे नहीं, I have heard a lot of things, मैंने बहुत सारी चीज़ें सुनी हैं। मिस्टर लैम कहते हैं so now you keep your ear shut, तो अब तुम अपने कानों को बंद रखोगे, क्योंकि तुम पहले ही बहुत सारी चीज़ें अपने बारे में नकारात्मक सुन चुके हो। अब तुम तय कर चुके हो कि तुमने अपने कानों को बंद रखना है। कोई भी अच्छी बात कहेगा, कोई भी पॉजिटिव बात कहेगा, कोई भी ऐसी बात कहेगा जिससे तुम्हारे जीवन की दिशा बदल सकती है, तो तुम उसे नहीं सुनोगे। यानी कि now you keep, so now you keep your ear shut, तो इसलिए अब तुम अपने कान बंद रखते हो। यू आर पेक्यूलर, तुम एक बहुत ही अजीब से विचित्र से इंसान हो, क्योंकि आज तक उसे इंसान जो मिले हैं या तो कही कहाई सुनी सुनाई बात करने के लिए। टीनेजर्स को पता है सबसे ज़्यादा फैसिनेटिंग क्या लगता है? कोई, कोई व्यक्ति जो उनसे बात कर रहा है या उन्हें समझाने की कोशिश कर रहा है, वो सबसे पहली बात उन पर कोई आदेश ना थोपे कि मैं ऐसा चाहता हूं इसलिए तुम ऐसा करो। टीनेजर्स को ये चीज़ बिल्कुल पसंद नहीं आती, उनको इस चीज़ से नफरत है। तुम उन्हें कहो ना कि रात को टाइम पे सोया करो तो लेट सोएंगे क्योंकि तुमने आदेश दिया है। तुम उन्हें कहो कि पढ़ाई किया करो तो किताबों को छोड़ करके बाकी सारे काम करेंगे क्योंकि तुम आदेश दे रहे हो। आदेश नहीं देना है टीनेजर्स के साथ। मुझे ये लगता है कि उन्हें आदेश मत दो, बी देयर फ्रेंड्स, उनका नज़रिया समझो, उनके नज़रिए को जानो और फिर उनके साथ एक ट्रैवल करो और उनके साथ चलते चलते उनके रास्ते को बदला जा सकता है। आगे आमने सामने खड़े होकर ज़बरदस्ती नए रास्ते पे डालने की कोशिश करोगे, स्टूडेंट कभी नहीं जाएगा, टीनेजर कभी नहीं जाएगा उस रास्ते पे। इसलिए आप सब लोग जो मेरे आ, सारे के सारे छोटे भाई बहन है ना, मैं कभी भी कोई आदेश नहीं देता। मैं बस कोशिश करता हूँ कि आपके साथ चलूँ, आपकी लाइफ जीऊँ, आपके नज़रिए से चीज़ों को देखूँ और आपके नज़रिए से चीज़ों को देखते हुए सही और गलत में को चुनने में या जो करने के लिए अच्छा है या करने के लिए अच्छा नहीं है उसको चुनने में आप लोगों की सहायता करता रहूँ और आप लोगों के बस साथ ट्रैवल करूँ। और ऐसा भी नहीं है कि मैं आगे आगे चलूँ और आप मेरे पीछे पीछे चलो, नहीं, आप आगे चलो, मुझे आपके पीछे चलना है। मैं आपके पीछे चलना चाहता हूँ, मैं आपके आगे चल के आपको गाइड नहीं करना चाहता, आपको लीड नहीं करना चाहता। मैं तो चाहता हूँ मैं आपके पीछे चलूँ और आप मुझे जिस रास्ते से ले चलो आपके साथ साथ चलता रहूँ। और जहाँ मुझे दिखे, क्योंकि आपसे हाइट थोड़ी लंबी है ना मेरी, और जहाँ मुझे दिखे आगे गड़बड़ आ रही है, मैं धीरे से पीछे से कान में कह दूँ भाई देख यहाँ ये समस्या है, देख ले तेरे हिसाब से, तब भी आदेश नहीं। ऐसा करेंगे तो ऐसा हो सकता है और ऐसा करेंगे तो ऐसा हो सकता है। अब आप तय कर लीजिए। हर टीनेजर अपने आप में इतनी आउटस्टैंडिंग एनर्जी रखता है, इतनी आउटस्टैंडिंग सेंस रखता है, इतनी आउटस्टैंडिंग या आप कह सकते हैं एक माइंड ब्लोइंग टाइप का यूनिवर्स उसके अंदर पनप रहा होता है।
उस यूनिवर्स को वो एक्सप्लोर कर रहा होता है उस समय। उसके साथ चलने में कई बार हमें नई चीज़ें सीखने को मिल जाती है जो हम अपनी टीनेज में मिस कर चुके हैं। ठीक है, कई बार तो ऐसा भी हो जाता है कि आपके ज़रिए हम लोग अपना बचपन जीने की कोशिश कर रहे होते हैं <laughs> क्योंकि हमारा बचपन पहले ही जा चुका। तो यही चीज़ यहाँ पर हो रही है कि उससे ये पेक्यूलर क्यों लग रहा है, अजीब क्यों लग रहा है, क्योंकि वो कहीं पे भी कॉन्ट्राडिक्ट नहीं कर रहा उसे। उसे कह रहा है वो मैं आ गया यहाँ पे, मेरे को जाना है, जाओ, गेट खुला रहता है, लोग आते हैं लोग जाते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है, जाना है जाओ, कोई बात नहीं। सेंस देख रहे हो आप लैम्ब का, मिस्टर लैम्ब जो है वो बहुत ही सेंसिबल पर्सन है। वो अगर उसके साथ ज़बरदस्ती करेंगे ना कि तू यहाँ रुक मेरे से बात कर, तो भाग जाएगा। वो उसे भगाएंगे ना तो उसके माइंड, मन में कुंठा लेकर के कि मेरा चेहरा ऐसा है इसलिए मेरे को भगा दिया, बाकी दस बच्चे आते हैं उनको तो नहीं भगाता, तब भी कुंठा लेके जाएगा। तो दोनों में से लैम्ब, मिस्टर लैम्ब ने कोई रास्ता नहीं चुना। उन्होंने कहा इट्स योर चॉइस डियर, आप रुकना चाहते हैं रुकिए, आप जाना चाहते हैं जाइए, गेट खुला रहता है, जिसको आना होता है वो आता है, जिसको जाना होता है वो जाता है। तो इस तरीके से वो बात कर रहा है। यू से पेक्यूलर थिंग्स, और तुम अजीब बातें करते हो। You ask questions I don't understand, तुम ऐसे सवाल पूछते हो जो मैं नहीं समझता कि तुम क्या चाहते हो कि मैं क्या जवाब दूं इन सवालों का। मिस्टर लैम्ब कहते हैं आई लाइक टू टॉक, मुझे बात करना पसंद है, है ना। ऐसे व्यक्तियों को कहा जाता है टॉकेटिव, है ना। टॉकेटिव लोग होते हैं जो बहुत ज़्यादा बातूनी होते हैं। वैसे मैं भी टॉकेटिव हूँ बाय नेचर, मुझे भी बात करना, बातें चीतें करना बहुत पसंद है, है ना। हैव कंपनी, किसी का साथ होना मुझे पसंद है, मुझे अच्छा लगता है कोई मेरे साथ हो। You don't have to answer questions, मैं अजीब सवाल पूछता हूँ ये ठीक है, लेकिन तुम्हें उनका जवाब देने की आवश्यकता नहीं है। यू डोंट, मतलब मैं कौन हूँ, मिस्टर लैम्ब कहते हैं, वो इस तरह की भावना डाल रहे हैं उसके अंदर कि भाई तुम्हारी लाइफ है, तुम्हारी चॉइसेस है, मैं कौन हूँ यार, तुम चाहो तो जवाब दो, चाहो तो जवाब मत दो, तुम्हें मेरे हर सवाल के जवाब की आवश्यकता नहीं है। You don't have to stop here at all, और तुम्हें यहाँ रुकने की भी ज़रूरत नहीं है। द गेट्स ओपन, गेट खुला है आने वालों के लिए भी और जाने वालों के लिए भी। यस बट, हाँ लेकिन, अब पहले वो कह रहा था कि नहीं ठीक है मैं गलती से आ गया, मेरे को जाना है जाना है, लेकिन यस बट हाँ मैं जा सकता हूँ, लेकिन बट अब वो रुक गया। अब वो रुक करके जाना नहीं चाहता, बात करना चाहता है और डिस्कशन करना चाहता है और बेहतर तरीके से चीज़ों को समझना चाहता है। मिस्टर लैम्ब कहते हैं आई हैव अ हाइव, मेरा एक मधुमक्खियों का छत्ता है, ऑफ बीज, जिसमें मधुमक्खियां हैं। Behind those trees over there, वहां वो पेड़ दिख रहे हैं उसके पीछे। Some hear bees and they say bees buzz, but when you listen bees for a long while they hum, and hum means sing. I hear them singing my bees. तो नजरिया, यहां पर ये पूरे पैराग्राफ में केवल एक बात है, नजरिया।
और इसके लिए कई बार मैं एक वाक्य कहता हूँ, अपना नज़रिया बदल लो, नज़ारे अपने आप बदल जाएंगे। तो नज़रिया बदलने की ज़रूरत है। तो मेरा जो छत्ता है मधुमक्खियों का, कुछ लोग जो सुनते हैं उन मधुमक्खियों को कुछ कहते हुए, और वो कहते हैं कि मधुमक्खियां जो है ये भिनभिनाती है, लेकिन जब आप मधुमक्खियों को ध्यान से सुनते हैं लंबे समय तक तो वे हम करती है, हमिंग यानी कि गुनगुनाना, और हम का मतलब होता है गाना, और मैं उन्हें गाते हुए सुनता हूँ। मेरी बीज, मेरी प्यारी मधुमक्खियाँ। नॉर्मली एक नॉर्मल इंसान देखेगा तो उसे अच्छाई में भी बुराई नज़र आएगी, कोई सही नज़र वाला इंसान देखेगा तो उसे बुराई में भी अच्छाई नज़र आएगी। इसीलिए जो हमारी पद्धति है, भारत देश की जो विचारधारा है, वो क्या कहती है कि अगर किसी व्यक्ति में सौ बुराई हैं और पांच अच्छाई हैं तो आप उसमें से वो पांच अच्छाई ग्रहण कर लो। उन सौ बुराइयों से हमारा क्या लेना देना, लेना एक ना देना दो, हमारा क्या मतलब, सौ बुराई होगी होगी, वो जाने उसकी लाइफ जाने, हमें क्या मतलब। लेकिन अगर उसमें एक भी अच्छी चीज़ है तो वो हम उससे ग्रहण करेंगे, राइट। तो इसीलिए नज़र से ज़्यादा नज़रिया महत्वपूर्ण है कि आपका नज़रिया कैसा है चीज़ों के प्रति। डेरी कहता है but I like it here, लेकिन मैं नहीं जाना चाहता, मुझे यहाँ पसंद है यहाँ रुकना। आई कम इन, मैं अंदर आया, because I liked it, क्योंकि मुझे पसंद था। When I looked over the wall, जब मैंने दीवार के ऊपर से देखा था। मिस्टर लैम्ब कहते हैं if you if you had seen me you had not have come in. और मिस्टर लैम्ब कहते हैं कि अगर तुमने मुझे देख लिया होता तो तुम अंदर नहीं आते, इसका मतलब। डेरी कहता है नो, अगर मैं आपको देख लिया होता तो मैं अंदर नहीं आता। मिस्टर लैम्ब कहते हैं नो, नहीं। डेरी कहता है I'd have been trespassing, इसका मतलब मैं है ट्रेसपासिंग कर रहा था, या आपको ऐसा लगता है कि मैं ट्रेसपासिंग कर रहा हूं। तो ट्रेसपासिंग का मतलब होता है बिना किसी अधिकार के ऐसी जगह पर चले जाना। किसी का अगर निजी क्षेत्र है जिसे प्राइवेट प्रॉपर्टी कहा जाता है, उस प्राइवेट प्रॉपर्टी में बिना उसकी अनुमति के, बिना उसकी आज्ञा के अगर आप जाते हैं या वहां पर कुछ भी करते हैं, वो चीज़ ट्रेसपासिंग कहलाती है, जिसे कहते हैं अवैध रूप से या गैरकानूनी रूप से प्रवेश करना। मिस्टर लैम्ब कहते हैं आह दैट्स नॉट वाई, अरे इसलिए नहीं। डेरी कहता है I don't like being near people, मुझे लोगों के आसपास रहना पसंद नहीं है। When they stare, जब वो घूरते हैं। When I see them being afraid of me, जब मैं देखता हूं कि वो मुझसे डरते हैं। मिस्टर लैम्ब कहते हैं you could lock yourself up in a room, तुम अपने आप को एक कमरे में बंद ही कर लो, हैं, तुम ऐसा कर लो कि तुम अपने आप को कमरे में बंद कर सकते थे। एंड नेवर लीव इट, और कभी उस कमरे से बाहर नहीं निकलते। देयर वाज अ मैन, ये एक छोटी सी कहानी सुनाएंगे और बहुत शानदार कहानी है। ये कहानी जब मैंने पहली बार सुनी थी तो मेरे को बहुत देर तक हंसी चली थी, मतलब ये जोक टाइप में है, कहानी भी नहीं, एक जोक है। देयर वाज अ मैन, एक आदमी था, हु डिड दैट, उसने ऐसा ही किया था। ही वॉज अफ्रेड, तुम जानते हो वो डरा हुआ था, ऑफ एवरीथिंग, उसे हर चीज़ से डर लगता था और उसे लगता था एवरीथिंग इन दिस वर्ल्ड, जो कुछ भी इस संसार में है, वो उसे मार डालेगा। मतलब इस ये पूरे संसार की रचना उसको मारने के लिए हुई है। उसकी सोच ऐसी ही थी, मतलब सौ बातें कहने की जगह एक बात कहूँ ना, उसे ऐसा लगता था कि सारी चीज़ों का निर्माण केवल मुझे मारने के लिए हुआ है, पूरा यूनिवर्स ही मुझे मारने के लिए है। एक बस को देखता है तो उसको लगता है कि शायद उसके ऊपर से होकर निकल जाएगी, अब might, bus might run over him, उसके ऊपर से गुजर जाएगी। और a man might breathe deadly germs on to him, या एक आदमी जो है वो अपनी सांस के जरिए जर्म्स या कीटाणु जो है जो कि जानलेवा होंगे वो उस पर छोड़ देगा। और a donkey might kick him to the death, और एक डोंकी जो है, एक गधा जो है उसे लात मार के उसे जान से मार देगा। और lightning night, lightning might strike him down, और हो सकता है कि बिजली जो चमक रही है बिजली उसके ऊपर ही गिरेगी। और he might love a girl and the girl would leave him and he might slip on a banana skin and fell and people who saw him would laugh at their heads off. So he went into his room and locked the door. तो एक किसी लड़की से प्यार कर लेगा या किसी लड़की से शादी करेगा तो शायद वो लड़की उसे छोड़ के चली जाएगी और उसके गम में ही मर जाएगा, या फिर वो बनाना की यानी कि केले के छिलके पे फिसल के मर सकता है, गिर जाएगा और लोग जो हैं उसे देखेंगे उस पर बहुत हंसेंगे और बहुत ज़ोर ज़ोर से, हेड्स ऑफ यानी कि बिना सोचे समझे। तो इसलिए वो अपने कमरे में गया, एक कमरे में गया और उसने अपने आप को लॉक कर लिया दरवाजे में। And got into his bed and stays there, और जाकर के अपने बिस्तर पे लेट गया और वहीं रहा। डेरी ने पूछा फॉर एवर, मतलब हमेशा के लिए फिर उस बिस्तर पे ही रहा क्या? तो मिस्टर लैम ने कहा फॉर अ वाइल, कुछ समय तक। फिर डेरी ने बड़ा उत्सुक होने लगा, अच्छा फिर क्या हुआ, क्योंकि आप मेरे को राय दे रहे हो कि कमरे में बंद हो जाओ, अब आप एक ऐसे व्यक्ति की कहानी सुना रहे हो जो कमरे में बंद था, तो अब डेरी को भी इंटरेस्ट आ रहा है उसकी बातों में। देन व्हाट, उसके बाद क्या हुआ? A picture fell off the wall on to his head and killed him. एक दीवार पर लगा हुआ जो चित्र था, एक फोटो फ्रेम जो था, वो उसके सर पे गिरा जिससे वो मर गया। <laughs> तो मौत तो जहां आनी होगी कहीं भी आ जाएगी भाई, वो कहीं किसी का पीछा नहीं छोड़ने वाली। तो ये आदमी मौत के डर से जाकर के कमरे में बंद हुआ और कमरे में जाके बिस्तर पे लेटा, ऊपर टंगी हुई थी एक पिक्चर पेंटिंग, वो पेंटिंग धड़ाम करके सर पे गिरी, मर गया। तो वहां पर भी जाके बचा नहीं, वहां पे भी मर गया। नाइस वन। तो डेरी लाफ अ लॉट, डेरी सुन के बहुत हंसता है। मिस्टर लैम कहता है सी तुम जानते हो, लेकिन डेरी कहता है but you still say peculiar thing, लेकिन मैं अभी भी कहूंगा कि तुम विचित्र या अजीब बातें करते हो। मिस्टर लैम कहते हैं पेक्युलर टू सम, यानी कि मेरी बातें विचित्र होती है कुछ लोगों के लिए, सब लोगों के लिए मेरी बातें विचित्र नहीं होती, कुछ लोगों के लिए विचित्र होती है, कुछ लोगों के लिए सामान्य होती है, उसमें ऐसी कोई बात नहीं है। डेरी कहता है what do you do all day, तुम पूरे दिन भर क्या करते हो, दिन भर तुम्हारा क्या काम है, यानी कि यहाँ तुम बैठे रहते हो। तो मिस्टर लैम कहता है सिट इन द सन, मैं सूरज की रोशनी में बैठ जाता हूँ, रीड बुक्स, किताबें पढ़ता हूँ। You thought it.
Was an empty house, तुमने सोचा था कि ये बहुत खाली घर है, बट इनसाइड इट्स फुल, लेकिन अंदर ये भरा हुआ है। Books and other things full, किताबें और अन्य बहुत सारी चीज़ों से भरा हुआ है। डेरी कहता है but there aren't any curtains at windows, लेकिन यहाँ पर तो जो विंडोज़ है उन पर कोई पर्दे नहीं लगे हुए। मिस्टर लैम्ब कहता है I am not fond of curtains, मुझे पर्दों का शौक नहीं है, मुझे आदत नहीं है पर्दों की, मुझे पसंद नहीं है। Sitting things out, shutting things out का मतलब चीज़ों को बंद करना, शटिंग थिंग्स इन चीज़ों को बाहर निकालना, अंदर निकालना या ढकना और उगाड़ना बार बार। I like the light and the darkness, मुझे उजाला भी पसंद है, मुझे अंधेरा भी पसंद है। एंड द विंडोज ओपन, और मुझे खिड़कियां खुली पसंद है, टू हियर द विंड, ताकि मैं हवा की आवाज़ सुन सकूं। नेचर, प्रकृति के साथ रहने वाला इंसान है मिस्टर लैम्ब। उसे अंधेरा भी उतना ही अच्छा लगता है जितना अच्छा उजाला लगता है। हवा की आवाज़ सुनना, सूरज की सीधी रोशनी को सहन करना या, अ, प्राप्त करना उसे पसंद है। डेरी कहता है यस, हाँ, I like that, मुझे ये पसंद है। व्हेन इट्स रेनिंग, जब बरसात होती है, I like to hear it on the roof, तो छत पर टपकती हुई बूंदों को सुनना मुझे बहुत पसंद है, या बरसात का छत पर गिरने की जो टप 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 की आवाज़ आती है वो आवाज़ मुझे बहुत पसंद है। मिस्टर लैम्ब कहते हैं so you are not lost, तो अच्छा तुम पूरी तरीके से खोए हुए नहीं हो, जैसा मुझे लग रहा था कि तुम बस तुम्हारा जीवन ये जले हुए चेहरे के इर्द गिर्द ही बना हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं है। तुम भी चीज़ों को एंजॉय करते हो, तुम भी चीज़ों को देखते हो, जानते हो, समझते हो, महसूस करते हो, महत्वपूर्ण। तो तुम खोए हुए नहीं हो। आर यू, क्या तुम हो? नॉट ऑल टुगेदर, पूरी तरह से तो नहीं। यू डू हियर थिंग्स, तुम चीज़ें सुनते हो। यू लिसन, तुम ध्यानपूर्वक सुनते हो। डेरी कहता है दे टॉक अबाउट मी, वो लोग मेरे बारे में बात कर रहे हैं, करते हैं, डाउन स्टेयर्स, नीचे वाले फ्लोर पे। When I am not there, जब मैं वहाँ नहीं होता। व्हाट ही एवर डू, ये अपने जीवन में क्या करेगा। What's going to happen to him when we have gone, माता पिता आपस में बात करते हैं कि जब हम चले जाएंगे इस संसार से तो इसका क्या होगा। However will he get on in this world, ये अपने जीवन में इस पूरे संसार में कैसे आगे बढ़ेगा। लुकिंग लाइक दैट, इस तरह का दिखते हुए। With that on his face, वो चीज़, वो जला हुआ मार्क जो उसके चेहरे पर है। दैट्स व्हाट दे से, और ऐसी ही बातें वे लोग करते रहते हैं, उसके माता पिता करते रहते हैं। मुझे पर्सनली ये लगता है कि इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए। व्यक्ति को जीवन में जो करना होता है वो कर लेता है। एक लंगड़ा व्यक्ति, एक व्यक्ति जिसके हाथ काम नहीं करते, एक व्यक्ति जिसको समझ नहीं है, एक व्यक्ति जो और किसी शारीरिक क्षति से गुजर रहा है, बीमारी से गुजर रहा है, ऐसे लोग जो भगवान किसी को कुछ कमी देते हैं ना, तो उसके अंदर वो कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें ज़रूर दे देते हैं टाइम के साथ। हो सकता है कि वो गुण उनमें बाय बर्थ नहीं होते, लेकिन एक्सीडेंटली अगर किसी व्यक्ति का कुछ छिन जाता है ना, तो भगवान उसकी एवज में उसे कुछ ना कुछ लाजवाब गुण या कौशल ज़रूर देते हैं, जिस लाजवाब गुण या कौशल के बल पे वो अपना पूरा जीवन शानदार तरीके से जी सकता है। जैसे कि हॉकिंग्स की बात हम लोग कर सकते हैं, आजीवन जो है व्हील चेयर पे रहे, लेकिन उसके बाद भी उनसे लाजवाब साइंटिस्ट कहाँ हैं।
कि वो टाइम ट्रेवल के अंदर किसी और ज़मान डायमेंशन के अंदर कोई एक इनविटेशन सेंड कर रहे हैं कि भाई कोई अगर यात्री होगा, टाइम ट्रैवलर होगा तो उसको वो इनविटेशन मिलेगा। पूरा एक बैंक्वेट हॉल सजाते हैं उनके डिनर पार्टी के लिए कि लोग आएंगे डिनर करने, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कोई नहीं आता। तो ऐसा व्यक्ति जिसने अपना जीवन व्हील चेयर पे बिता दिया, आप सोचिए उसकी बौद्धिक क्षमता कहाँ है, आपके और मेरी सोच से भी परे। जहां हम कल्पना, हमारी कल्पना जहां जाके दम तोड़ देती है, वहां वो व्यक्ति थ्योरीज बना रहा था। तो ऐसे होता है, मैंने देखा है कई लोगों में जिनमें कोई अगर कमी हो जाती है किसी एक्सीडेंटली, किसी कारणवश, तो उनमें कुछ गुण या कुछ कौशल ऐसे विकसित हो जाते हैं जो लाजवाब होते हैं, अतुल्य होते हैं। ठीक है, मिस्टर लैम कहते हैं लॉर्ड बॉय, हे भगवान लड़के, you have got two arms, तुम्हारे दो हाथ हैं, टू लेग्स, दो पैर हैं, आईज आंखें हैं, ईयर्स कान हैं, you have got a tongue जबान है, एंड अ ब्रेन, अंदर दिमाग भी है। You will get on the way you want, तुम उस रास्ते पे चल पाओगे जहां तुम चलना चाहते हो। लाइक ऑल द रेस्ट, जैसे कि बाकी अन्य सभी लोग चलते हैं। एंड इफ यू चूज, अगर तुम चुनते हो, and set your mind to it, और अपने दिमाग में इस चीज को जमा लेते हो कि मुझे अपनी लाइफ में ये गोल है, ये सेट कर रखा है, इसको चेस करना है और यही काम करना है, you could get on better than all the rest, तो तुम बाकी लोगों से ज्यादा अच्छी तरीके से उस चीज को प्राप्त कर सकते हो। डेरी कहता है हाउ, कैसे? मिस्टर लैम कहता है same way as I do, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे कि मैं करता हूं। तो डेरी उनसे पूछता है डू यू हैव फ्रेंड्स, क्या तुम्हारे दोस्त हैं? तो मिस्टर लैम कहते हैं हंड्रेड्स, सैकड़ों की तादाद में है। डेरी कहता है but you live by yourself in that house, it's a big house too, लेकिन तुम तो अकेले रहते हो इस घर में और ये तो इतना बड़ा घर है। मिस्टर लैम कहता है friends everywhere, people come in, everybody knows me, the gates always open, they come and sit here and in front of the fire in winter. तो दोस्त सभी जगह पर हैं, चारों तरफ फैले हुए हैं, लोग जो आते हैं सभी मुझे जानते हैं, गेट हमेशा खुला रहता है, वो आते हैं यहाँ बैठते हैं मेरे साथ, और सर्दियों के समय में हम लोग यहाँ पर आग जला लेते हैं, उस आग के चारों तरफ हम लोग सब साथ में बैठे रहते हैं। Kids come for apples and pears, kids जो है वो एप्पल्स और पियर्स के लिए आते हैं, एंड फॉर टॉफ़ी, और टॉफ़ी के लिए आते हैं। I make toffee with honey, मैं शहद के साथ टॉफ़ीज़ बनाता हूँ। एनीबडी कम्स, कोई भी आता है, सो हैव यू, और वैसे ही तुम आए हो। Derry, but I am not your friend, Derry कहता है लेकिन मैं तुम्हारा दोस्त नहीं हूँ। मिस्टर लैम कहता है सर्टेनली यू आर, निश्चित तौर पर तुम मेरे दोस्त हो। So far as I am concerned, उतने वो सारे लोग या उतने तक जितना मैं लोगों से संबंधित होता हूँ वो अपने आप मेरे दोस्त बन जाते हैं। What have you done to make me think you are not, तुमने अभी तक ऐसा किया ही क्या है कि मैं ऐसा सोचूं कि तुम मेरे दोस्त नहीं हो।
कोई भी व्यक्ति जो आते जाते है हाय हेलो नमस्ते भी बोल देता है, वो भी दोस्त है। क्या दिक्कत है उसके अंदर? उसने ऐसा क्या किया है मेरे प्रति या तुमने ऐसा क्या किया है मेरे प्रति कि मैं तुम्हें अपना दोस्त ना मानूं? तो बड़ा मस्त <laughs> मिजाज है मिस्टर लैम्ब का, उनके सोचने का तरीका भी लाजवाब है। डेरी कहते हैं you don't know me, आप मुझे नहीं जानते। You don't know where I come from और even what my name is, आप ये भी नहीं जानते कि मैं कहाँ से आया हूँ और आपको मेरा नाम तक नहीं पता। तो आप मुझे नहीं जानते मैं कहाँ से आया हूँ ये नहीं पता, आपको मेरा नाम भी नहीं पता, आप कैसे कह सकते हैं मैं आपका दोस्त हूँ? मिस्टर लैम्ब कहते हैं वाई शुड दैट सिग्निफाई, इसका इतना महत्व क्यों होना चाहिए, क्यों ये महत्वपूर्ण होना चाहिए कि मुझे पता हो? Do I have to write all your particulars down and put them in a filling box before you can be a friend? तो क्या पहले मुझे तुम्हारी सारी आवश्यक जानकारी लेनी होगी, पर्टिकुलर्स यानी कि विस्तृत विवरण लूँ तुम्हारा, हाइट क्या है, वजन कितना है, क्या क्या खाना पसंद है, क्या क्या खाना पसंद नहीं है, मूल रूप से कहाँ से हो, माता पिता का नाम क्या है, ये सारी क्या पहले दोस्ती का फॉर्म भरवा लूँ भाई तेरे से <laughs> कि काम करिए मेरी दोस्ती का फॉर्म है, फॉर्म फिल करके दे दे, अपन दोस्त बन जाएंगे। तो peculiar thing down and put them in a filling box, और उन्हें एक फिलिंग बॉक्स के अंदर यानी कि पूरा एक फॉर्म बना करके, फिलिंग बॉक्स का मतलब आप फॉर्म समझ सकते हो, क्या फिलिंग बॉक्स में रखूं उसे, before you can be my be a friend, इससे पहले कि तुम मेरे दोस्त बनो। डेरी कहता है आई सपोज नॉट, नहीं मुझे लगता है आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, नो नहीं मत करना। मिस्टर लैम्ब कहते हैं you could tell me your name, तुम चाहो तो मुझे अपना नाम बता सकते हो, इफ यू चूज, अगर तुम चाहो तो, एंड नॉट, और अगर तुम नहीं चाहते, इफ यू डिड नॉट, अगर तुमने नहीं चाहा तो कोई बात नहीं, इट्स ओके। डेरी कहता है डेरी, डेरी अपना नाम बताता है डेरी, ओनली इट्स डेरिक, बस फर्क इतना है कि डेरी सब लोग प्यार से कहते हैं, वैसा नाम डेरिक है, बट आई हेट दैट, लेकिन मुझे इससे घृणा है, डेरी, डेरी मेरे लिए ठीक है। If I am your friend, अगर मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, you don't have to be mine, तो ज़रूरी नहीं है कि तुम भी मेरे दोस्त हो। आई चूज दैट, मैं ऐसा चुनता हूँ, मतलब मैं आपको दोस्त के रूप में चुनता हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि आप भी मेरे दोस्त हो। यहाँ पर डेरिक भी अच्छी बात कह रहा है, आप जिसे अपना दोस्त मानते हो उसे अपना दोस्त मानो, लेकिन उस पे ये शर्त मत थोपो कि यार तुम्हारा दोस्त मैं होना चाहिए। नहीं, ये तुम्हारा चुनाव है कि तुम उसे दोस्त बनाना चाहते हो, उसका चुनाव नहीं है ना कि वो तुम्हें दोस्त बनाना चाहे। उसकी मर्जी होगी तो बनाएगा, नहीं होगी तो किसी और को मनाएगा, राइट और रॉन्ग। तो ये अपने किसी भी दोस्त पे ऐसी बाउंडेशन नहीं लगानी चाहिए कि मैं अगर तुम्हारा दोस्त हूँ तो तुम भी मेरे दोस्त बनो। सामने वाले को बनना होगा बनेगा, नहीं बनना होगा नहीं बनेगा। सेम आपके साथ है, कोई व्यक्ति अगर आपको कहता है कि ये मेरा दोस्त है तो ज़रूरी नहीं है कि आप भी ये कहो कि यार ये मेरा दोस्त है। हो सकता है आपके मन में उसके प्रति दोस्ती वाली भावना ना हो, ना हो तो मना कर दो, भैया नहीं है, हम लोग बस साथ रहते हैं, क्लास में पढ़ते हैं, दोस्त वोस्त तो नहीं। हाँ, लेकिन उसने ऐसा कुछ ना किया हो कि आप उसे दोस्त ना कहो।
ले मिस्टर लैम कहते हैं सर्टेनली, हाँ बिल्कुल निश्चित तौर पर सही बात कही तुमने कि मुझे चूज करने की जरूरत नहीं है कि तुमने दोस्त मान लिया तो मैं भी मानूं। डेरेक कहता है I might never come here again, शायद मैं यहाँ कभी दोबारा नहीं आऊंगा। You might never see me again, और शायद तुम मुझे कभी नहीं देखोगे। And then couldn't still be friend, और क्या तब, तब भी हम लोग दोस्त नहीं रह सकते? स्टिल बी फ्रेंड, क्या तब हम दोस्त नहीं रह सकते? तो मिस्टर लैम कहते हैं why not, क्यों नहीं रह सकते? अगर हम एक बार मिलें और दोबारा कभी नहीं मिलेंगे तब भी हम दोस्त रह सकते हैं। मिस्टर लैम कहते हैं why not. Derek कहता है how could I, लेकिन मैं कैसे रह सकता हूँ? You pass people in the street, तुम लोगों के पास से गुजरते हो सड़क पर, and you might even speak to them, शायद तुम उनसे बात भी करते हो, but you never see them again, लेकिन तुम उनसे फिर कभी नहीं मिलते। It doesn't mean they are friends, इसका मतलब ये तो नहीं कि वो दोस्त हैं। मतलब मैं सड़क पे चल रहा हूँ और मुझे पचास लोग दिख रहे हैं, उनमें से एक आध से हाई हेलो भी हो गई, तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि वो मेरे दोस्त हैं। मिस्टर लैम कहते हैं doesn't mean they are enemies, लेकिन इसका मतलब ये भी तो नहीं है कि वो मेरे दुश्मन हैं या वे मेरे शत्रु हैं। माना कि वे मेरे दोस्त नहीं है, लेकिन वो दुश्मन भी तो नहीं है, शत्रु भी तो नहीं है। डज it, क्या ऐसा है? डेरी कहता है no they are just nothing, नहीं बस वो कुछ भी नहीं है, ना दोस्त है, ना दुश्मन है, ना परिचित है, ना जान पहचान वाले हैं, वो बस लोग हैं, पीपल, केवल लोग हैं, दैट्स ऑल, बस इतना ही। मिस्टर लैम कहते हैं people are never just nothing, never, ऐसा कभी नहीं हो सकता कि लोग कुछ ना हो, क्योंकि लोगों का अस्तित्व होता है, लोगों की सोच होती है, लोगों की विचारधारा होती है, चाहे आप उन्हें जानते हैं नहीं जानते हैं, आप उनसे परिचित हैं नहीं हैं, आप उनके मित्र हैं चाहे नहीं हैं, लेकिन ऐसा कभी नहीं हो सकता कि लोग कुछ भी नहीं हैं। लोगों का भी अस्तित्व है, उसी से समाज बना है, उसी से शहर बने हैं, राज्य बना है, देश बना है, संसार बना है। तो ऐसा कैसे कह सकते हो कि लोग कुछ भी नहीं है? कुछ तो है, कुछ तो आपको उन्हें मानना ही पड़ेगा, कोई तो आइडेंटिटी आपको अपने तौर पर उन्हें देनी पड़ेगी, ऐसा नहीं हो सकता कि आप ना दें। डेरी कहता है there are some people I hate, कुछ लोग हैं जिनसे मैं घृणा करता हूँ। मिस्टर लैम कहते हैं that it do you more harm than any bottle of acid, और इससे तुम अपने आप को ज़्यादा नुकसान पहुंचाते हो एक किसी भी बॉटल जो एसिड की तुम्हें पहुंचा सकती थी उससे। Acid only burns your face, acid जो है वो केवल, उसने केवल तुम्हारे चेहरे को जलाया है, या एसिड केवल तुम्हारा चेहरा जला सकता है, लेकिन घृणा जो है, हेट जो है, वो तुम्हें अंदर से, बाहर से, अंतरात्मा से, मन से, हृदय से, बुद्धि से, सब जगह से जला के रख देगी। तो मिस्टर लैम यहाँ पे कहना चाह रहे हैं कि जब उसने कहा डेरेक ने कि भाई मेरे कुछ लोग हैं जिनसे मैं घृणा करता हूँ, तो इन्होंने कहा कि घृणा जो है वो तुम्हें ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगी एक बॉटल ऑफ एसिड की तुलना में।
डेरी कहता है ओनली ओनली बर्न्स, तुम कहते हो कि एसिड केवल जलाता है, केवल जलाना। मिस्टर लैम्ब कहते हैं like a bomb only blew up my leg, जैसे कि एक बॉम्ब ने मात्र मेरी एक टांग को उड़ाया है। There is worse thing can happen, इससे भी बुरी चीजें हो सकती थी। You can burn yourself away inside, तुम ना केवल बाहर से बल्कि अंदर से भी पूरी तरीके से जल सकते थे या अपने आप को नुकसान पहुंचा सकते थे। डेरी कहता है आफ्टर I had come home, जब मैं घर आया, वन पर्सन सेड, एक व्यक्ति ने कहा, he had have been better off stopping in there in the hospital, he had be better off with others like himself. तो उसने कहा कि मेरे लिए अच्छा होता कि मैं हॉस्पिटल में ही रुक जाता, हॉस्पिटल से बाहर नहीं आता, और मेरे जैसे ही लोग, यानी जो किसी ना किसी दुर्घटना में जल गए हैं या झुलस गए हैं, ऐसे ही लोगों के बीच रहता। She thinks blind people only ought to be with other blind people and idiot boy with idiot boys. तो वह जो महिला थी उसे ऐसा लगता था कि अंधे लोगों को केवल अंधे लोगों के साथ ही रहना चाहिए और जो इडियट बेवकूफ़ बॉयज़ होते हैं उन्हें दूसरे बेवकूफ़ लड़कों के साथ ही रहना चाहिए। मिस्टर लैम्ब कहते हैं people with no legs all together, और हंसते हुए मतलब मजाक उड़ाते हुए, खुद का मजाक उड़ाते हुए कहते हैं कि भाई जिनके पैर नहीं होते या जिसके टांगे नहीं है उन्हें ऐसे लोगों के साथ रहना चाहिए जिनके पास टांगे नहीं है। तो खुद का भी एग्जाम्पल जोड़ देते हैं। डेरी कहता है दैट्स राइट, ये बिल्कुल सही है, उसका यही कहने का मतलब था। मिस्टर लैम्ब कहते हैं what kind of world would that be, सोचो किस तरह का वो संसार होगा जिसके अंदर सारे अंधे अंधे एक साथ रह रहे हैं, सारे बहरे बहरे, सारे गूंगे गूंगे, सारे लंगड़े लंगड़े, सारे ऐसे लोग जो जल गए हैं वो सब एक साथ रह रहे हैं, अलग अलग नहीं रह रहे। डेरी कहते हैं at least there be nobody to stare at you because you weren't you weren't like them. कम से कम इतना तो होगा कोई भी तुम्हारे को घूरेगा नहीं क्योंकि तुम उनकी तरह नहीं हो, क्योंकि सारे एक जैसे ही हैं। अगर सबके फेस जले हुए हैं या सब कहीं ना कहीं से जले हुए हैं तो सब एक जैसे हैं, तो कम से कम कोई तुम्हें घूरेगा तो नहीं, इससे तो छुटकारा मिलेगा। मिस्टर लैम्ब कहते हैं so you think you are just the same as all the other people with burned faces, तो तुम्हें लगता है कि तुम बिल्कुल वैसे ही दूसरे लोगों की तरह हो जिनका चेहरा जल गया है, just by what you look like, केवल इस वजह से जैसे तुम दिखते हो। आह, अरे एवरीथिंग्स डिफरेंट, हर चीज़ अलग होती है, एवरीथिंग्स द सेम, और हर चीज़ सेम भी होती है, but everything is different itself, लेकिन हर चीज़ अपने आप में अलग होती है। अगर मैं ये कहूँ कि आप में से कौन-कौन टीनेजर है, तो आप सब कह देंगे हम सब टीनेजर हैं, तो आप सब लोग सेम हो गए। आप में से कौन-कौन लोग ट्वेल्थ क्लास में पढ़ते हैं, आप सब कहेंगे सर हम सब टेंथ क्लास ट्वेल्थ क्लास में पढ़ते हैं, तो आप सब सेम हो गए। आप में से मैं पूछूंगा कौन-कौन से लड़के हैं, कौन-कौन सी लड़कियां हैं, तो अब आप सब डिफरेंट हो गए। तो सेम टाइम पे आप सेम भी हैं लेकिन आप डिफरेंट भी हैं। अगर उनमें से मैं पूछूं कि कितने ऐसे स्टूडेंट हैं जो बहुत गुस्सा करते हैं, तो वो लोग अलग हो जाएंगे। कितने ऐसे स्टूडेंट है जिन्हें गुस्सा नहीं आता तो वो अलग हो जाएँगे। तो आप नेचर के आधार पे देखेंगे, आप आकार प्रकार के आधार पे देखेंगे किस किस की हाइट जो है साढ़े चार पाँच फीट तक की है, किसकी हाइट जो है छः फीट या उससे ऊपर की है। तो आप सब लोग टीनेजर हैं, आप सब लोग ट्वेल्थ क्लास में हैं, सेम होते हुए भी एक दूसरे से सबके सब डिफरेंट है। तो यहाँ पर यही बात कही जा रही है कि सब लोग सेम हैं लेकिन सेम होते हुए भी डिफरेंट है। जैसे तुम्हें लगता है ना कि सारे जो लोग हैं जिनका चेहरा जल गया है या झुलस गया है वो बिल्कुल सेम है, नहीं, उनमें एक ही सेम बात है कि उनका चेहरा झुलस गया है लेकिन सब सेम नहीं है। हो सकता है किसी का आधा झुलसा, किसी का थोड़ा सा, किसी का ज़्यादा, अलग हैं वो, सेम होते हुए भी अलग हैं। कैटेगरी नहीं कर सकते आप, कैटेगराइज नहीं कर सकते लोगों को। हर व्यक्ति अपने आप में अद्वितीय है, इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है। आप अलग नहीं कर सकते कि ये व्यक्ति ये व्यक्ति सब एक जैसे हैं, ऐसा नहीं कर सकते आप कि सब एक जैसे हैं इनको अलग हटाओ, ऐसा नहीं हो सकता। हम में सब हैं और सब में हम हैं, ये भाव जो है, यही भाव यहाँ पर हमारे लैम भाई साहब जो हैं ये बताने की कोशिश कर रहे हैं। तो आई होप गाइज आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा। Thank you very much. I will see you soon in my next lecture. Till that take care of yourself. Bye bye, see you soon.